दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल healthy forever पे। आज हम बात करेंगे fatty liver के बारे में, इसके कारण, लक्षण और fatty liver को कंट्रोल करने के लिए एक जादुई नेचुरल ड्रिंक के बारे में। लीवर में चर्बी जमने का सबसे बड़ा कारण होता है हमारा लाइफस्टाइल और हमारी खाने पीने की आदतें। बहुत अधिक मीठा खाना, चिकना और ऑयली भोजन करना, एक्सरसाइज की कमी और बैड डाइटरी हैबिट्स। आज की डेट में लीवर फेल होने का सबसे बड़ा कारण है fatty liver disease, और अगर आप शराब पीते हैं तो फिर सोने पे सुहागा है। एक टर्म होती है जिसे कहते हैं nafld। इसका मतलब होता है non alcoholic fatty liver disease. ये एडवांस fatty liver disease होती है, यानी कि फैट जब ज्यादा जमा हो जाता है और ये धीरे धीरे nafld में कन्वर्ट हो जाता है और लीवर फेल होना शुरू हो जाता है। देखिए, अक्सर fatty liver की बीमारी के लक्षण तब आते हैं जब दिक्कत बढ़ चुकी होती है, या अगर आप अल्ट्रासाउंड करा लेते हैं, किसी और चीज के लिए अल्ट्रासाउंड कराते हैं, तब आपको पता लगता है कि आपको fatty liver disease है और उसकी ग्रेड कौन सी है। वरना शुरुआती दिनों में या ग्रेड 1 में fatty liver disease के लक्षणों का आपको पता ही नहीं लगता है। इसलिए इसको समय रहते पहचानना और इसका इलाज करवाना बेहद महत्वपूर्ण है। fatty liver की बीमारी को पहचाने कैसे, ये भी सवाल बड़ा उठता है। इसके लक्षण क्या होते हैं? fatty liver बीमारी में बीमारी की ग्रेड के अकॉर्डिंग लक्षण आते हैं, जैसे grade 1 fatty liver disease, जिसको माइल्ड fatty liver disease भी कह सकते हैं, इसमें आमतौर पर कोई शुरुआती लक्षण आते ही नहीं है। कुछ पेशेंट्स में पेट में हल्का भारीपन महसूस होता है या फिर ऐसा लगता है कि खाना खाने के बाद पेट फूल जाता है, बस। अब जानेंगे grade 2 fatty liver disease या मॉडरेट fatty liver disease के लक्षण क्या होते हैं। तो इसमें देखिए, पेट के राइट साइड में भारीपन या हल्का दबाव महसूस हो सकता है, इंडाइजेशन या खाने के बाद पेट का फूलना, बिना खाए भी ऐसा लगना कि पेट भरा है या पेट फूल रहा है, ये लक्षण आ सकते हैं जो कुछ समय बाद हल्के पेट दर्द में बदल सकते हैं। आपको थकान रहने लगती है, पेट में डिस्कम्फर्ट और इंडाइजेशन जैसे लक्षण बढ़ने लगते हैं। इन लक्षणों को भी मरीज इग्नोर कर देते हैं क्योंकि उनको ये लगता है कि सामान्य सी बात है, गैस की समस्या है, अपने आप से ठीक हो जाएगी, और वो इसको टालते रहते हैं। जब ग्रेड 3 fatty liver की बात करते हैं, सीवियर fatty liver disease की बात करते हैं, तो ऊपर के जो सारे लक्षण हैं वो अधिक गंभीर होने लगते हैं। भूख कम हो जाती है, पेशाब पीला आने लगता है, उल्टी का मन करता है, यहाँ तक कि उल्टियाँ भी आने लगती हैं कुछ मरीजों में, शरीर में सूजन आने लगती है।
पेट में तेज दर्द भी हो सकता है। थकान और कमजोरी और अधिक दिखने लगती है। अब बात करते हैं इसके समाधान की। इसके लिए हम बनाएंगे या बनाना सीखेंगे fatty liver के लिए एक जादुई ड्रिंक। fatty liver के लिए जादुई ड्रिंक बनाने के लिए हमें चाहिए काली मिर्च पाउडर करीब आधा छोटा चम्मच, धनिया पाउडर करीब एक छोटा चम्मच, जीरा पाउडर करीब एक छोटा चम्मच, अदरक कटा हुआ आधा छोटा चम्मच, हरा धनिया कटा हुआ करीब एक चम्मच और नींबू का रस एक बड़ा चम्मच और साथ में करीब आधा से पौना गिलास पानी। और सबसे जरूरी होते हैं दो इंग्रेडिएंट्स, अर्क कासनी या कासनी का अर्क करीब 25 ml और अर्क मको करीब 25 ml। ये दोनों अर्क आपको आयुर्वेदिक या यूनानी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे या फिर आप इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। अब बात करेंगे कि भाई इसको बनाए कैसे, प्रिपरेशन मेथड क्या है इसको बनाने का। तो फैटी लीवर ड्रिंक को तैयार करने के लिए सबसे पहले आप आधा कप पानी जो है वो मिक्सी में डाल देंगे। इसमें काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हरा धनिया और अदरक को मिक्सी में डालकर अच्छे से पीस लेंगे। आप इसको छान कर एक गिलास में डाल दें। इसके अंदर आप अदरक का रस और नींबू का रस मिला दें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि सभी जो सामग्रियां हैं वो अच्छे से मिल जाएं। अब बाकी जो दोनों इंग्रेडिएंट्स थे, अर्क मको और अर्क कासनी, इनको भी इसमें आप मिला लें और इस तरीके से आपका फैटी लीवर ड्रिंक तैयार है। इसे फ्रेश ही बनाएं और फ्रेश ही इसको इस्तेमाल करें, तभी इसको आपके फायदे मिलेंगे। फैटी लीवर ड्रिंक को रोजाना सुबह खाली पेट अगर पियेंगे तो बहुत ज़्यादा फायदे मिलेंगे। फैटी लीवर को नियंत्रित करने में ये बहुत मदद करता है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। ये लीवर को डिटॉक्सिफाई करता है, लीवर से टॉक्सिन्स को निकाल कर साफ कर देता है, जमी हुई चिकनाई को काट कर बाहर निकालता है और पाचन क्रिया को भी सुधारता है। इसके अलावा इसके और भी हेल्थ बेनिफिट्स या फायदे होते हैं, जैसे ये पाचन को सुधारता है, वजन घटाने में मदद करता है, ये एक बेहतरीन डिटॉक्सीफायर का भी काम करता है, आपको स्फूर्ति देता है, ताजगी देता है और आपके चेहरे पे ग्लो भी लाता है। तो दोस्तों ये थे फैटी लीवर जूस के कुछ फायदे और बनाने का तरीका। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। धन्यवाद। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहें और स्वस्थ रहें। Thank you.